हम अपना बहुमत भी साबित करेंगे और जो उनके साथ गए वो भी कुछ हमारे संपर्क में है।
मैं इस सरकार से एक मंत्री के रूप में इस्तीफा दे रहा हूं। जो।
कांग्रेस प्रेसिडेंट ने ऑब्जर्वरों को कहा है, सबसे बात कीजिए, खुले मन से बात कीजिए, जो कुछ उनके मन में है आप सुनिए और मुझे एक रिपोर्ट पेश कीजिए।
धक्के मुक्की हुई, विधायक घायल हुए हैं, घायल हुए हैं, गले से पकड़ लिया विधायकों को मार्शल के माध्यम से। ये आज तक हिमाचल प्रदेश की विधानसभा के अंदर कभी नहीं हुआ। वर्तमान में कांग्रेस की सरकार को सत्ता में रहने का कोई अधिकार नहीं।
देश का छोटा सा राज्य बीते अड़तालीस घंटों से गजब सुर्खियों में छाया हुआ है हिमाचल प्रदेश। कांग्रेस ने सोचा भी नहीं था कि बहुमत के बावजूद राज्यसभा में हार जाएंगे। कमल की किस्मत देखिए, टॉस में भी जीत गए। लेकिन खबर इससे बड़ी है, हिमाचल में सुक्खू की कुर्सी संकट में है और सीएम पद से वो हटाए जा सकते हैं। लेकिन ये सिर्फ आशंकाएं हैं, राजनीति में कभी भी कुछ भी संभव है। वैसे हिमाचल में बीजेपी का दावा तो यह है कि कांग्रेस की सरकार अल्पमत में है, तो वहीं सुक्खू ने दो टूक कह दिया कि सरकार पूरे पांच साल चलेगी। और इसी सियासी उठापटक पर विस्तार से बात करेंगे। हमारे साथ हमारे कई सहयोगी जुड़ रहे हैं। टूट का कांग्रेस पर कितना असर पड़ेगा बताने के लिए जो हमारे सहयोगी मौजूद हैं उनके पास मैं आपको लिए चलूंगा। आप देख रहे हैं जैनेन्द्र मेरे साथ जुड़े हुए हैं, नीरज पांडे आपको नजर आ रहे हैं, आशीष कुमार सिंह भी हमारे साथ मौजूद हैं और अंकित गुप्ता भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तमाम सहयोगियों के पास मैं आपको लिए चलूंगा, लेकिन उससे पहले की बड़ी खबर मैं आपको बताना चाहूंगा। जो सियासत देखने को मिल रही है उसी से जुड़ा एक बड़ा अपडेट है। आपको बता दें, हिमाचल प्रदेश में भूचाल की स्थिति नजर आ रही है। सीएम सुक्खू का इस्तीफे से साफ इनकार। शाम तक इस्तीफा देने की खबर आई थी, बीजेपी ने इस्तीफे की अफवाह फैलाई। यह कहा गया है, सुक्खू का यह दावा है कि पांच साल सरकार चलेगी। सुक्खू ने यह भी कहा कि बीजेपी विधायक उनके संपर्क में हैं।
से किसी ने इस्तीफा मांगा, ना ही मैंने कोई पेशकश की। हम अपना बहुमत भी साबित करेंगे और निश्चित तौर पर कह सकता हूं, मैं संघर्ष की राजनीति से निकला हूं और आम परिवार से उठकर हमने राजनीति की है। ये जीत हमारी होगी, हिमाचल की जनता की जीत होगी। और मैं ये भी दावा कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी तड़प क्यों रही है। अभी हमारा बजट पास होना है, उसमें वोटिंग करवाइए और जो उनके साथ गए वो भी कुछ हमारे संपर्क में है।
आइए सीधे मैं आपको शिमला लिए चलता हूं। जैनेन्द्र हमारे सहयोगी पल पल का हाल वहां से आप तक पहुंचा रहे हैं। और जैनेन्द्र, ये आत्मविश्वास कहां से आ रहा है मुख्यमंत्री के दिल में, दिमाग में, जो वो कह रहे हैं कि बीजेपी के लोग उनके संपर्क में हैं?
देखिए, मुख्यमंत्री जो है वो कॉन्फिडेंस में दिखने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस के अंदर खाने से खबर यही है कि ज्यादातर विधायक उनको बदले जाने के पक्ष में हैं। और जिस तरीके से राज्यसभा चुनाव में कांग्रेस के उम्मीदवार अभिषेक मनु सिंघवी की करारी हार हुई, छह विधायक विधायकों ने कांग्रेस के क्रॉस वोटिंग की और उन सबकी जो शिकायत है वो पार्टी से नहीं है, वो मुख्यमंत्री के कार्यकलापों से है। विक्रमादित्य सिंह जो मुख्यमंत्री, माफ करिए सुक्खू सरकार में मंत्री थे, उन्होंने जिस तरीके से इस्तीफा दिया है, संकट में है सुक्खू और उनकी कुर्सी, लेकिन वो अपनी तरफ से कॉन्फिडेंट दिखने की कोशिश कर रहे हैं और इस एक संदेश ये भी देने की कोशिश कर रहे हैं कि वो मुख्यमंत्री पद आसानी से छोड़ने वाले नहीं है।
जी हम्म
लेकिन कांग्रेस के उच्च सूत्रों ने से जो हमें जानकारी मिली है उसके मुताबिक सुक्खू का बदला जाना लगभग तय है, नए चेहरे पर विचार चल रहा है और इसी को लेकर के।
बिल्कुल जैनेन्द्र, और ये राजनीति की रवायत है कि जब तक कुर्सी कोई छोड़ ना दे, कुर्सी से हटा ना दिया जाए, तब तक वो ये कहता रहता है कि वो बना हुआ है, बना रहेगा। हिमाचल से सुक्खू के लिए एक और बुरी खबर है, हिमाचल में मुख्यमंत्री बदला जा सकता है। मुकेश अग्निहोत्री का नाम सामने आ गया है, सी एम के तौर पर उनको लेकर चर्चाएं हैं। पर्यवेक्षकों के साथ विधायकों की बैठक की खबर है, पर्यवेक्षकों की रिपोर्ट हाईकमान को सौंपी जाएगी। तो हिमाचल में मुख्यमंत्री बदले जा सकते हैं। अब आपके मन में भी सवाल होगा, सुक्खू नहीं तो कौन? हिमाचल में कौन अगला मुख्यमंत्री बन सकता है अगर हालात बदलते हैं? सूत्रों के हवाले से जो बड़ी जानकारी सामने आ रही है, एक ये फॉर्मूला देखने को मिल सकता है, मुकेश अग्निहोत्री सी एम के तौर पर और विक्रमादित्य सिंह डिप्टी सी एम के तौर पर नजर आ सकते हैं। ये अभी तमाम चीजें अगर मगर में हैं, इसकी संभावना बन रही है। अब कांग्रेस का संकट कौन हरेगा, अलग अलग लोगों को अलग अलग मोर्चे पर लगाया गया है। आप देखिए, सुखविंदर सुक्खू की बात की जाए, मुख्यमंत्री का जो उनका पद है वही संकट में है। विक्रमादित्य सिंह मंत्री पद छोड़ चुके हैं। प्रियंका गांधी फॉर्मूला बनाने में जुटी हुई हैं, लेकिन उनका फॉर्मूला कारगर होगा कि नहीं, बड़ा सवाल है। डी के शिवकुमार पर्यवेक्षक के तौर पर हैं। आपको पता है डी के शिवकुमार कांग्रेस के संकट मोचक कई ऐसे मौकों पर माने जाते हैं। भूपेंद्र हुड्डा हैं, हिमाचल में उन्होंने डेरा डाला हुआ है। राजीव शुक्ला वहां के प्रभारी हैं, ऐसे में यह भी तमाम लोगों के संपर्क में है और मसले को सुलझाने का प्रयास किया जा रहा है। और प्रतिभा सिंह प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष हैं। क्या ये लोग स्थिति को बदल पाएंगे, बड़ा सवाल है। कांग्रेस की खबर पर बहुत करीब से नजर बनाकर रखते हैं मेरे वरिष्ठ सहयोगी आशीष कुमार सिंह। आशीष, कुछ पेच सुलझ सकता है? ये तमाम जो संकट मोचक नजर आ रहे हैं, कुछ कामयाबी मिलेगी इन्हें?
देखिए, पेंच सुलझाने के अलावा अखिलेश अब कोई विकल्प बचा नहीं है। हालांकि जो तस्वीरें आप दिखा रहे थे प्रतिभा सिंह को, मुझे लगता है आप किनारे कर दें, क्योंकि प्रतिभा सिंह आ, मसले को उस तरह से नहीं सुलझाना चाहेंगी जैसे कि विधायकों के विद्रोह के बाद अब तस्वीर वहां की बन गई है। प्रतिभा सिंह उल्टे ये चाहती हैं, जो मुझे टॉप सोर्सेज ने बताया है कि उनके बेटे विक्रमादित्य सिंह को आ, कम से कम डिप्टी सी एम बनाया जाए, और कांग्रेस आला कमान की तरफ से इस तरह के संकेत भी मिल रहे हैं कि उन्हें उप मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है, क्योंकि अभी उनकी इतनी उम्र ही नहीं, इतना एक्सपीरियंस नहीं कि उनको चीफ मिनिस्टर बनाया जाए। बड़ी बात यह है कि जिनकी बात हम मुख्यमंत्री बनाए जाने के लिए कर रहे हैं, मुकेश अग्निहोत्री, जो कि सुखविंदर सिंह सुक्खू का भी ये मान के चलें कि उनका जाना तय है, प्रभारी जो रिपोर्ट देंगे कांग्रेस अध्यक्ष को, उसके आधार पर फैसला ये कर लिया जाएगा। मुझे जो सोर्सेज बताते हैं, मुकेश अग्निहोत्री, बड़ी बात यह है कि वो प्रतिभा सिंह के खेमे के ही हैं, तो ये एक विन विन सिचुएशन बनेगी। और बड़ी बात अखिलेश ये भी है कि जो बचे बीस विधायक थे उन्होंने भी जब ये शर्त रख दी है कि जब तक आप सुक्खू को हटाते नहीं तब तक वो साथ नहीं देंगे। ऐसा बताया जा रहा है छह में से तीन विधायकों ने भी ये कह दिया है कि अगर आप सुक्खू को हटा देते हैं, किसी और को मुख्यमंत्री बनाते हैं तो हम भी समर्थन करने के लिए तैयार है। तो अब कोई और विकल्प बचा नहीं है और मुझे लगता है कि बहुत जल्द आप ये फैसला देखेंगे कि उनकी जगह।
जी जी सही कह रहे हैं आशीष आप। तो हिमाचल में सीएम बदलने के संकेत लगभग साफ हैं। कठोर फैसले से पीछे नहीं हटेंगे, ये कह रहे हैं जयराम रमेश। उन्होंने यह भी कहा कि प्राथमिकता कांग्रेस को बचाना है और छह में से एक से दो विधायक वापस आएंगे। जयराम रमेश ने कहा कि ऑपरेशन लोटस का सामना कांग्रेस कर रही है।
पार्टी सर्वोपरि है। ऑब्जर्वर क्या कहते हैं मैं नहीं कह सकता हूं, पर कांग्रेस प्रेसिडेंट ने ऑब्जर्वरों को कहा है सबसे बात कीजिए, खुले मन से बात कीजिए, जो कुछ उनके मन में है आप सुनिए और मुझे एक रिपोर्ट पेश कीजिए। उसके आधार पर एक अंतिम निर्णय लिया जाएगा, शीघ्र ही लिया जाएगा। जो जनादेश हमें मिला था दिसंबर दो हज़ार बाईस में, उसको हमें बरकरार रखना है।
तो कठोर फैसले से पीछे ना हटने का क्या यह मतलब है कि अब सुक्खू का जाना तय है? इस बीच आपको मैं यह भी बता दूं, ऑपरेशन लोटस के कब कब आरोप लगे हैं, ये देखिए आपके सामने पूरा आंकड़ा है। अलग अलग राज्य आप देखिए, ये साल देख रहे हैं यहां पर, ये राज्यों का आंकड़ा है। ऑपरेशन लोटस कैसे हुआ, क्या हुआ, आप समझिए। दो हज़ार चौबीस की अगर बात की जाए, हिमाचल प्रदेश जो अभी की स्थिति वहां पर है, कांग्रेस के छह विधायक बागी हो गए, अब सरकार पर संकट है। बड़ा सवाल है, सरकार यहां कांग्रेस की बचेगी, जाएगी, मुख्यमंत्री बदला जाएगा। दो हज़ार बाईस में महाराष्ट्र में शिवसेना के चालीस विधायक तब बागी हो गए थे, उसके बाद एन डी ए की सरकार बनी। दो हज़ार बीस में मध्य प्रदेश में क्या हुआ, कांग्रेस के बाईस विधायक बागी हुए और फिर बीजेपी की सरकार वहां बन गई। दो हज़ार उन्नीस में कर्नाटक में जे डी एस और कांग्रेस के सत्रह विधायक बागी हुए थे और बीजेपी की सरकार तब वहां पर बनी थी। और दो हज़ार सोलह की बात की जाए तो अरुणाचल प्रदेश में ऑपरेशन लोटस देखने को मिला था, कांग्रेस के चालीस से ज्यादा विधायक बागी हुए थे, बीजेपी की सरकार बनी थी। अंकित, इस बार क्या लग रहा है कि ये जो ऑपरेशन लोटस वाली बात बार बार सामने आती है, हिमाचल प्रदेश में भी यह सफल होने जा रहा है या स्थितियां संभल जाएंगी? कांग्रेस के लिहाज से सवाल है।
देखिए, कांग्रेस के लिहाज से बात की जाए तो काफी कुछ निर्भर करेगा विक्रमादित्य का आगे का रुख क्या होता है, क्योंकि जिस बात का आशीष ने जिक्र किया कि कोशिश ये की जा रही है कि जो नाराजगी है, जो नाराज विधायकों की जिन्होंने खिलाफ वोट किया है या जो नाराज बैठे हुए हैं, अगर सुक्खू को हटा दिया जाता है क्या वो मान जाएंगे? और उसके सबके बीच में विक्रमादित्य आज सामने आते हैं, वो मंत्री पद से इस्तीफा दे देते हैं, तो ऐसे में कांग्रेस के लिहाज से भी विक्रमादित्य बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या उनको मना लिया जाएगा, क्योंकि वो मानेंगे तो उनके खेमे के विधायक मान जाएंगे। वहीं बीजेपी के लिहाज से भी बात करता हूं तो बीजेपी की भी नजर विक्रमादित्य के ऊपर ही टिकी हुई है, क्योंकि छह विधायक तो साफ तौर पर जो, जो कांग्रेस के जो सरकार के खिलाफ एक तरीके से मतदान कर चुके हैं। राज्यसभा के उम्मीदवार का जब चुनाव हो रहा था, लेकिन विक्रमादित्य के साथ में कितने विधायक हैं, क्या समीकरण बैठता है। लिहाजा बीजेपी के भी जो टॉप सोर्सेज है वो इसी बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि कांग्रेस का अंदरूनी कलह है, लेकिन सब कुछ डिपेंड करता है कि वहां पर कैसे घटनाक्रम आगे बढ़ रहा है और सबसे बड़ा रोल है विक्रमादित्य का।
जी हाँ
जी।
जी सही आप कह रहे हैं अंकित, बिल्कुल सही कहा आपने। और हिमाचल के संकट से बताया जाता है कि प्रियंका गांधी नाराज हैं। दो टूक उन्होंने कहा कि धन बल का इस्तेमाल हो रहा है, सत्ता का दुरुपयोग कर रही है केंद्र सरकार, जनता का अधिकार कुचलने का यह प्रयास है, यह आरोप प्रियंका ने लगाया और बीजेपी के इस रवैये को असंवैधानिक कहा है प्रियंका गांधी ने। सत्ता का दुरुपयोग कर रही है केंद्र सरकार। ये आप देख रहे हैं एक्सपोस्ट पर जो बातें उनकी तरफ से लिखी गई हैं, प्रियंका गांधी ने सीधे सीधे केंद्र सरकार पर आरोप लगाया है कि एजेंसियों का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। और हमारे साथ इस वक्त आशीष कुमार सिंह लगातार मौजूद हैं इसी खबर पर और विस्तार से हर जानकारी आप तक वो पहुंचा रहे हैं। प्रियंका गांधी का जो ये आरोप है आशीष अपनी जगह, लेकिन एक सवाल तो पूछा जाएगा कि बार बार कांग्रेस की सरकारें इसका शिकार क्यों हो जा रही हैं ऑपरेशन लोटस का?
तो जवाब बिल्कुल स्पष्ट है, कोई कंफ्यूजन ही नहीं है। जिस तरह से सुखविंदर सिंह सुक्खू ने सरकार चलाई, साल दर साल इस तरह की शिकायतें कांग्रेस लीडरशिप के पास अखिलेश आती रहती थी कि वो किसी और विधायक को तवज्जो नहीं दे रहे थे। इसका मैनिफेस्टेशन आज नहीं तो कल होना था। बीजेपी को बैठे बिठाए मौका मिल गया राज्यसभा चुनाव में। किसी ने कहा नहीं था उन छह विधायकों को कि आप जाइए और हमारी सरकार के खिलाफ वोट करिए। उन्होंने अपने आप को आ, ऐसा महसूस किया कि उनको उस तरह की तवज्जो वहाँ नहीं मिल रही है और इसीलिए खुल करके बगावत की। इसमें तो कोई छुपी हुई ऐसा है नहीं है जो लीडरशिप को समझ में नहीं आ रहा। मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं सुखविंदर सिंह सुक्खू बतौर मुख्यमंत्री पूरी तरह से फेल हो गए और समय रहते कांग्रेस लीडरशिप भी इसको भांप नहीं पाया। मुझे लगता है अब ज्यादा ज्यादा बेहतर होगा कि कांग्रेस की लीडरशिप अपने खुद जाके खुद ही स्क्रूटनाइज करे कि आखिर ऐसा हुआ क्यों और जो भी करेक्टिव स्टेप्स हैं वो उठाने की कोशिश की जा रही है।
हम्म
सरकार बचाने में कामयाब होते हैं तो बेहतर, वरना भारतीय जनता पार्टी सरकार बना लेगी।
जी चलिए, तो कांग्रेस के नजरिए से पूरी खबर आपने समझी। अब बीजेपी का इस पर क्या नजरिया है, क्या एंगल है, आपको बताएंगे। मेरे सहयोगी नीरज पांडे भी हमारे साथ मौजूद हैं। नीरज, बीजेपी क्या कह रही है इन आरोपों पर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी इस पूरे मसले पर नज़र बनाए हुए है। भारतीय जनता पार्टी को मालूम है कि उनके पास संख्या बल नहीं है, लेकिन उनको ये भी मालूम है कांग्रेस के अंदर बगावत है, कांग्रेस में दो फाड़ हो गया, दो अलग अलग जो है ग्रुप बन गए हैं। एक सुक्खू का ग्रुप है, दूसरा जो है प्रतिभा सिंह और जो है मुकेश अग्निहोत्री का ग्रुप है। तो इस ग्रुपिज्म में भारतीय जनता पार्टी एक पॉलिटिकल पार्टी के नाते नज़र बनाए हुए है, अपने लिए मौके की तलाश में है। लेकिन मेरी जो भाजपा के टॉप सोर्सेज से बात हुई, उनका साफ कहना है कि हमारा कतई इरादा नहीं है कि हम सरकार गिराएं या उनकी सरकार को तोड़ें, बल्कि ये तो कांग्रेस का अंदरूनी मामला मामला है और कांग्रेस खुद जो है, कांग्रेस के विधायक जो है अपनी सरकार को गिराने में लगे हैं और मुख्यमंत्री को हटाने पे लगे हैं। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने राज्यपाल से मुलाकात की, राज्यपाल से मुलाकात कर जयराम ठाकुर और भारतीय जनता पार्टी के विधायकों ने अविश्वास प्रस्ताव के लिए भी कहा।
हम्म
और सबसे बड़ी चीज़ है कि बजट को लेकर, चूंकि बजट सेशन चल रहा था वहाँ का, बजट को लेकर उन्होंने डिवीज़न की मांग की, क्योंकि डिवीज़न में उस समय स्पष्ट हो जाता कि किसके पास बहुमत है, किसके पास बहुमत नहीं है।
जी हम्म जी
तो अगर सरकार के पास बहुमत होता तो डिवीज़न में ही स्पष्ट हो जाता, और डिवीज़न में कांग्रेस के विधायक अगर अगेंस्ट में चले जाते तो सरकार अल्पमत में होती।
जी
तो भारतीय जनता पार्टी ने बहुत ही स्मार्टली गेम प्ले किया है और भारतीय जनता पार्टी इस पूरे मसले पर।
ठीक है, इस पर नजर बनाकर रखिए नीरज, इस पर नजर बनाकर रखिए। एक और खबर दर्शकों तक मैं पहुंचाना चाहता हूं। मुकेश अग्निहोत्री के सी एम बनने के संकेत हैं। प्रदेश के जो प्रभारी हैं कांग्रेस के राजीव शुक्ला, उनसे मुकेश अग्निहोत्री की मुलाकात हुई है। हिमाचल के मौजूदा हालात पर बात हुई है और बागी विधायकों को लेकर भी चर्चा हुई है। अब आप जरा समझिए कि हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की सरकार कैसे बच सकती है, वो क्या सूरत हाल होनी चाहिए, हिमाचल में कांग्रेस की सरकार कैसे बचेगी। कुल यहां पर सीटें अड़सठ और बहुमत के लिए पैंतीस का आंकड़ा। अब समझिए जरा, आप कांग्रेस के विधायक चालीस, बागी हो गए छह, तो बचे कितने? चौंतीस बच गए। आप जब चालीस में छह माइनस करेंगे चौंतीस बच गए। अब इससे स्थितियां कैसे सदन में बदल जाएंगी? बागी छह विधायक सदन की कार्रवाई से दूर, तो बहुमत का आंकड़ा अपने आप बत्तीस हो जाता है। सरकार को समर्थन चौंतीस विधायकों का, यानी बहुमत से दो ज्यादा फिलहाल कांग्रेस के पास। लेकिन अगर थोड़ा भी इधर उधर मामला हुआ तो कांग्रेस के लिए दिक्कत हो जाएगी। अभी जैनेन्द्र, फिलहाल ये जो आंकड़ा है, आंकड़ों का गणित है, वो कांग्रेस के पक्ष में है, लेकिन थोड़ा भी इधर उधर होता है मामला तो दिक्कत तो हो जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए सुक्खू जो है वो खतरे में है, कांग्रेस की सरकार फिलहाल खतरे में नहीं है, लेकिन अगर सुक्खू को नहीं बदला गया तो कांग्रेस की सरकार जरूर खतरे में आ जाएगी। छह विधायकों की बगावत हमने देख ली, राज्यसभा चुनाव जीत नहीं पाए कांग्रेस के उम्मीदवार, और अब विक्रमादित्य ने इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने कन्वे कर दिया है कांग्रेस लीडरशिप को कि वो सुक्खू के साथ काम नहीं कर सकते। बावजूद इसके अगर सुक्खू कंटिन्यू करते हैं तो फिर प्रतिभा सिंह का कैंप भी छिटकेगा और इसके बाद कांग्रेस, इसके बाद जो सरकार है वो अल्पमत में आ जाएगी। यही वजह है कि दो पर्यवेक्षक डी के शिवकुमार, भूपिंदर सिंह हुड्डा अब से कुछ ही देर में बस अब वो शिमला पहुंचने वाले हैं और आज शाम एक विधायक दल की बैठक होनी है कांग्रेस की। कांग्रेस के तमाम विधायकों से ये पर्यवेक्षक वन टू वन समझेंगे और फिर वो रिपोर्ट जो है वो पार्टी लीडरशिप को देंगे और वहां से जो निर्देश मिलेगा वो फिर यहां पर वो लागू करेंगे। पूरी संभावना, जैसा हमारे सहयोगी आशीष जी भी बता रहे हैं, वरिष्ठ सहयोगी, की सुक्खू का जाना तय है और नया चेहरा हिमाचल में मुख्यमंत्री के तौर पर आना तय है और उस रेस में अग्निहोत्री सबसे आगे चल रहे हैं और उन्होंने मुलाकात भी की अब से कुछ देर पहले प्रभारी राजीव शुक्ला से होटल में आकर के।
जी। हिमाचल प्रदेश में सियासी संकट पर एबीपी न्यूज पर लगातार आप बड़ी कवरेज देख रहे हैं और अभी एक बड़ा अपडेट मैं आपको दे दूं, कांग्रेस के बागी एम एल ए फिर हरियाणा लाए गए हैं। हेलीकॉप्टर से पंचकुला लाए गए हैं बागी एम एल ए। तो हरियाणा लाया गया है कांग्रेस के बागी विधायकों को, हेलीकॉप्टर से पंचकुला लाया गया है। ये तस्वीरें भी उस दौरान की आप देख रहे हैं।
जिस तरह कमांडोज
तो हरियाणा पुलिस की सुरक्षा, एक बार फिर से आपको बता दें, कांग्रेस के बागी विधायकों को हरियाणा लाया गया है। ये जब उन विधायकों को यहां पर लाया गया उस दौरान की तस्वीरें भी आप देख सकते हैं। नीरज पांडे हमारे साथ जुड़े हैं इसी खबर पर और ज्यादा जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। नीरज, यहां हरियाणा लाने का मतलब क्या निकाला जाए, इससे कुछ खास अर्थ निकलता है क्या?
देखिए, जब भी किसी राज्य का कोई विधायक होता है और उनकी ही सरकार उस राज्य में होती है तो इस बात का खतरा बढ़ जाता है कि वहाँ जो प्रशासनिक और पुलिस का जो दखल होता है, कहीं उनकी वजह से उनके उन, वो जो सोच रहे हैं या जो वो करना चाहते हैं वो ना कर पाएँ। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, उनको भी ये बात मालूम है। इस समय वो कांग्रेस की सरकार से बगावत करके दूसरे राज्य में शरण लेना चाहते हैं, तो हरियाणा उनके लिए सबसे सेफ पैसेज है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार होने के नाते दूसरी राज्य की पुलिस को वहाँ दखल देने में थोड़ा सा मुश्किल आएगी, क्योंकि जब भी पुलिस को कोई कार्रवाई करना होगा तो राज्य की पुलिस को कॉन्फिडेंस में लेना होगा और ऐसे में हरियाणा में हरियाणा पुलिस उस समय शायद वो सपोर्ट ना करे, क्योंकि हमने बहुत सारे मसले देखे। जब आप देखिए कि महाराष्ट्र में महाराष्ट्र के जब विधायक टूटे थे तो वो कहाँ थे? वो गुवाहाटी में रुके हुए थे, असम में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी और वहाँ तब उस समय हिमंत बिस्वा शर्मा से जब बात की हम लोगों ने तो उन्होंने कहा कि ये हमारे मेहमान हैं, दूसरे राज्य के विधायक हमारे राज्य में पर्यटन के लिए आए तो हमने उनको सिक्योरिटी दे रखी है।
जी
तो ये बहुत सारी चीजें होती है, क्योंकि अगर मैं
चलिए, लेकिन ये मेहमान नवाजी जो है नीरज, ये बहुत चौंकाने लगी आजकल। बड़ी खबर आपको बता दें, विक्रमादित्य सिंह का मंत्री पद से इस्तीफा, कुछ देर पहले उन्होंने इसका ऐलान कर दिया था। बीजेपी के साथ जा सकते हैं विक्रमादित्य, ये एक बड़ी खबर आ रही है। विक्रमादित्य ने कहा कि हाईकमान के पाले में गेंद है, सरकार रहे ना रहे हमें लेना देना नहीं, आवाज दबाने की कोशिश बर्दाश्त नहीं। और हमारे साथ इस वक्त शिमला से जैनेन्द्र मौजूद हैं, उनके साथ कोई राजनीतिक मेहमान भी हैं। जैनेन्द्र, जरा बात कीजिए उनसे।
बिल्कुल, मेरे साथ अनिरुद्ध सिंह हैं, सुक्खू सरकार में मंत्री हैं। पहला सवाल ये कि आपके एक साथी ने, विक्रमादित्य ने सुबह इस्तीफा दिया, खबरें चल रही हैं कि वो बीजेपी के संपर्क में है, क्या आपका इस पर कहना है, क्या रिएक्शन?
देखिए, आंकलन लगाना तो गलत है कि वो किसके संपर्क में है, और जो उन्होंने इस्तीफा दिया है वो उनकी अपनी <clears throat> निजी कारण थे जिस वजह से उन्होंने इस्तीफा दिया है। बाकी पार्टी हाईकमांड ही फैसला लेगी।
आखिर मुख्यमंत्री से इतने नाराज क्यों हैं आपके पार्टी के विधायक? छह विधायकों ने तो क्रॉस वोटिंग कर दी, मंत्री भी नाराज हैं, ये नाराजगी क्यों है सुक्खू साहब से लोगों की?
देखिए, जिन्होंने भाजपा को वोट डाली है, आ, मैं समझता हूँ भाजपा का काम स्वार्थ, लोभ, प्रलोभन देना है और शायद उसमें वो लोग आ गए। बाकी आपको पता है जो कांग्रेस का सिपाही है, जितने भी एम एल एस बाकी हैं, तो और जबकि बबलू जी है, आपको पता है वो बीमार होने के कारण जो है, बीमार होने के बावजूद लड़खड़ाते हुए ड्रिप चढ़ी हुई थी, उसके बावजूद जो है वो वोट डालने आए। तो कांग्रेस के सिपाही जो है बिल्कुल खड़े हैं कांग्रेस पार्टी के साथ भी। और सुखविंदर,
क्या बागी विधायकों पर कार्रवाई की जाएगी? वो लोग वापस पंचकुला पहुंच गए हैं। आज जब बजट पारित हुआ, व्हिप के बावजूद वो लोग सदन में नहीं थे। क्या उन सबको निलंबित किया जाएगा, उनकी सदस्यता रद्द की जाएगी? ऐसी कोई रणनीति बना बन रही है?
देखिए, जो दूसरे विधायकों की बात है, छह विधायकों की अगर हम बात करें तो उनके बारे में क्योंकि व्हिप जारी थी उनतीस तारीख तक और <clears throat> पिछले कल भी दो बजे के बाद वो हाजिर नहीं थे और आज भी जिस टाइम बजट पास हुआ वो मैंडेटरी था उनका हाजिर होना, वो हाजिर नहीं थे। उसकी जो है सारी कार्रवाई स्पीकर साहब के पास ऑलरेडी दे दी।
आप लोग चाहते कि उनकी सदस्यता रद्द हो,
देखिए, चाहने ना चाहने से नहीं, everything will be happen as per act of law.
लेकिन वो तो कानून अपना काम करेगा। आपका मन क्या कहता है?
देखिए, मन कहने की कानून जो है मन से ऊपर होता है जी।
पर्यवेक्षक आ रहे हैं, ये बताइए, सवाल उठ रहा है क्या सीएम साहब सुरक्षित हैं? मुख्यमंत्री सुक्खू को बदले जाने की बात चल रही है, आप इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, अभी कोई ऐसी बात नहीं है। मुख्यमंत्री जी ने खुद खंडन इस बात का किया है, जो मीडिया में ग्यारह बजे खबरें शुरू हो, हो गई थी कि सुखविंदर जी ने अपना इस्तीफा सौंप दिया है और वो बदले जा रहे। पर्यवेक्षक जो है वो आ रहे हैं, हाईकमांड ने ड्यूटीज लगाई हैं हुड्डा साहब की और डी के शिव कुमार साहब की
जी
ठीक है,
जैनेन्द्र,
लगाई है, तो वो आ रहे।
सुक्खू साहब का जो होगा देखेंगे। सरकार सुरक्षित है?
सरकार भी सुरक्षित है और मुख्यमंत्री की कुर्सी भी सुरक्षित है।
चलिए ठीक है, इनका अपना दावा है जैनेन्द्र, लेकिन बीजेपी की अगर बात की जाए इस खेमे की तो ऐसा लग रहा है कि वेट एंड वॉच की स्थिति में है बीजेपी।
चलिए, अनिरुद्ध सिंह है।
हिमाचल संकट पर भारतीय जनता पार्टी की पैनी नजर है। सूत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। बीजेपी का यह कहना है कि सरकार गिराने का इरादा नहीं है, कांग्रेस में दो फाड़ का इंतजार है, विक्रमादित्य के साथ ही विधायकों पर नजर है। तो बीजेपी के सूत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। अब बीजेपी का मिशन तेरह नंबर क्या है, जरा इसे भी आप समझिए। हिमाचल प्रदेश का एक एक आंकड़ा हम आपके सामने रख रहे हैं। कांग्रेस सरकार को कब खतरा, कम से कम तेरह विधायक बगावत करें, तेरह विधायक बागी हुए तो बीजेपी सरकार बना सकती है। बीजेपी के लिए तब मुफीद स्थिति होगी। फॉर्मूला क्या होगा उसे समझिए। कुल विधायक अड़सठ, कांग्रेस के बागी तेरह हो गए, यानी अड़सठ में तेरह माइनस कर दें, पचपन कुल विधायक बचते हैं और तब बहुमत के लिए अट्ठाईस की संख्या जरूरी होगी, संख्या बल अट्ठाईस। और ऐसे में कांग्रेस के पास जो विधायक हैं चालीस में तेरह घटा दीजिए तो पहुंच जाता है मामला सत्ताईस तक। तब कांग्रेस की सरकार के लिए दिक्कत है और बीजेपी के पास तब संख्या होगी पच्चीस प्लस तीन निर्दलीय, यानी अट्ठाईस विधायक। नीरज, ये जो एक फॉर्मूला सामने आ रहा है, क्या इस तरफ बीजेपी बढ़ती हुई नजर आ रही है या वाकई में वेट एंड वॉच का ही मामला है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का साफ मानना है कि पहले वहां कांग्रेस की स्थिति साफ हो, यानी कांग्रेस में यदि विधायक टूटकर बाहर निकलते हैं तो पहले ये देखने की होगी कि कितने विधायक टूटकर निकलते हैं, कितने विधायक बाहर आते हैं, कितने लोगों का विरोध होता है, एक्चुअल संख्या कितनी बचती है। तो पहले भारतीय जनता पार्टी ये देखना चाहती कि कांग्रेस की स्थिति क्या है, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी अपने पत्ते खोलना चाहती है। भारतीय जनता पार्टी कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहती कि जैसा कि सचिन पायलट के दौरान राजस्थान में हुआ। राजस्थान में भी उन्नीस विधायक निकले कांग्रेस के, करीब एक महीने से ज़्यादा का समय वो गुड़गांव में रुके रहे एक रिसोर्ट में, लेकिन बाद में फिर वही स्थिति हो गई, कांग्रेस फिर से एक हो गई। तो भारतीय जनता पार्टी चाहती है कि पहले स्थिति क्लियर हो, क्या इतने विधायक निकलते हैं जिनसे कि नई सरकार का गठन हो सके। अगर ऐसी स्थिति में आती तो भारतीय जनता पार्टी एक्सप्लोर करेगी। लेकिन मैंने पहले ही जैसे कहा कि मेरी भाजपा के टॉप सोर्सेज से बात हुई है और भाजपा फिलहाल पूरी स्थिति का आकलन कर रही है और वो स्थिति देखना चाहती है कि कांग्रेस में क्या हो रहा है, यानी कांग्रेस के जो लोग बगावत कर रहे हैं या कांग्रेस नेतृत्व के खिलाफ जो लोग जाकर सुक्खू के सुक्खू को सी एम पद से हटाने की बात कर रहे हैं, उनके पास संख्या बल क्या है करना चाहते हैं भारतीय।
जी हम्म ठीक है, हाँ। हिमाचल संकट पर पूर्व सी एम जयराम ठाकुर का भी बयान आया है। सुक्खू सरकार अल्पमत में है, यह कहा है जयराम ठाकुर ने। सरकार को बने रहने का हक नहीं, सरकार जा रही है आज या कल। आपको बता दें कि उन्होंने यह भी दावा किया कि सदन में विधायक से ज्यादा मार्शल थे।
ये सरकार सही मायने में सही मायने में सत्ता में रहने का अधिकार, नैतिक अधिकार ही खो चुकी है और इस सरकार को सत्ता छोड़ देनी चाहिए।
अब कई सवाल हैं। सवाल तो यह कि सुक्खू को हटाया गया तो क्या होगा, समझिए जरा इसे। क्या स्थिति बनती हुई नजर आ रही। छह में से तीन बागी विधायक वापसी करेंगे, फ्लोर टेस्ट हुआ तो सरकार का समर्थन करेंगे, सरकार अल्पमत में आने से तब बच जाएगी अगर ये स्थिति नजर आती है तो। सुक्खू को हटाया तो फिर ऐसे करके ये स्थिति बनती हुई दिख रही है। आइए अंकित गुप्ता के पास एक बार फिर से मैं आपको लिए चलता हूं। अंकित, मौजूदा हालात में हिमाचल प्रदेश का संकट किस ओर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, आपका क्या आकलन है?
अखिलेश, यहां पर सबसे महत्वपूर्ण क्या है, जो कुछ देर पहले अभी हमने अपने दर्शकों को जानकारी दी कि तेरह का आंकड़ा, तेरह का आंकड़ा क्या वो कांग्रेस मैनेज कर जाएगी, क्योंकि बीजेपी के सूत्र इस बात की ओर भी इशारा कर रहे हैं कि छह विधायकों ने तो राज्यसभा जो चुनावों के दौरान खिलाफ में वोटिंग की है, लेकिन कई और आधा दर्जन से ज्यादा विधायक ऐसे हैं जो अभी भी नाराज हैं और मुमकिन है कि वो आने वाले कुछ घंटों में, आने वाले कुछ दिनों के दौरान कांग्रेस सरकार से अलग हो। और ऐसे में बीजेपी की नजर उन तेरह, जो तेरह का आंकड़ा है वो काफी महत्वपूर्ण है और उस पर टिकी हुई है। दूसरी महत्वपूर्ण चीज, इसको अगर हम जो है इसको एक परिप्रेक्ष्य समझना चाहें तो जैसा जो मध्य प्रदेश में हुआ था, वहां क्या हुआ था, ज्योतिरादित्य सिंधिया अपने साथ में विधायकों को लेकर के आए थे, सरकार गिरी कमलनाथ की, उसके बाद में ज्योतिरादित्य सिंधिया जो सरकार में शामिल हुए, उन विधायकों की सीटों पर दोबारा चुनाव हुए और फिर जो जो आगे की गतिविधि थी वो आगे बढ़ी, लेकिन कांग्रेस की सरकार गिर गई, बीजेपी की सरकार बन गई। क्या यहां पर वो फॉर्मूला दोबारा अपनाया जा सकता है, इसी पर नजर टिकी हुई है। लेकिन जिस बात का जिक्र नीरज कर रहे थे ना कि बीजेपी अभी प्रोएक्टिव अप्रोच नहीं, बीजेपी वेट एंड वॉच की पॉलिसी अपना रही है और नजर इसी पर है कि कांग्रेस के कितने विधायक बागी होते हैं और कितने उनसे अलग होने के लिए तैयार हैं, उसके आधार पर आगे की रणनीति बनाई जाएगी।
हाँ,
जी।
दर्शकों तक पहुंचाना चाहूंगा अंकित, हिमाचल में बागी विधायकों को लेकर सुनवाई स्पीकर के पास चल रही है। स्पीकर ने दिया है कारण बताओ नोटिस। स्पीकर कुलदीप सिंह ने कहा कि छह सदस्यों ने याचिका दायर की है, स्पीकर मुझे ट्रिब्यूनल की तरह काम करना होगा। यह बात स्पीकर की तरफ से कही गई है।
भारतीय जनता पार्टी और क्या कर सकती है? सरकारें गिराइए, विधायक खरीद ले। हिमाचल में यही हुआ है और उत्तर प्रदेश में भी यही हुआ है।
जिस तरह से उन्होंने नरेट की अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस, कैसे उनकी बेइज्जती की गई, कैसे उनका उनके फादर की बेइज्जती की गई, तो और क्या करते, क्या चारा था उनके पास। और ये जो भी किया है नैतिकता का आधार पे किया और बिल्कुल ठीक किया है।
किसी भी प्रकार का अनरूली बिहेवियर एक चुने प्रतिनिधि को शोभा नहीं देता, चाहे पक्षी हो चाहे विपक्षी हो। हम लोगों को ऐसे समय पे अपने अनुशासन का परिचय देना चाहिए और लोकतंत्र की रक्षा करनी चाहिए।
कांग्रेस के अपने विधायकों को इतनी मुश्किल एक साल के अंदर हो गई कि बड़े और झूठे वायदे करके जब आप सरकार बनाते हो तो जनता को सामना करना बहुत मुश्किल हो जाता है। और आज कांग्रेस की हालत ऐसी हो गई है कि जहां-जहां बड़े और झूठे वायदे किए वहां कांग्रेस मुकरती नजर आती है और इनके विधायक इनके से भागते नजर आते हैं।
नेताओं के बयान आपने सुने, मैं आपको सीधे न्यूज रूम लिए चलता हूं। मेरे वरिष्ठ सहयोगी आशीष कुमार सिंह लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आशीष, अब एक बड़ा सवाल यह भी पूछा जाएगा कि मौजूदा जो हालात हैं हिमाचल प्रदेश में, खास करके जो हुआ है, ये कांग्रेस की क्या स्थिति बयां करती हुई चीजें नजर आ रही हैं?
देखिए, कहीं ना कहीं तो लीडरशिप कमज़ोर हो रही है, इस वजह से विधायकों ने खुद ही यह निर्णय कर लिया। जैसा मैं आपको पहले बता रहा था कि विधायकों ने कई बार इस बात की शिकायत की थी कि सुखविंदर सिंह सुक्खू उनको कॉन्फिडेंस में नहीं लेते और वो ऐसा महसूस करते हैं कि जितनी तवज्जो विधायकों को मिलनी चाहिए उतनी चीफ मिनिस्टर की तरफ से नहीं मिल पा रही है। उसके बावजूद करेक्टिव स्टेप्स, अब अगर मुख्यमंत्री बदला जा सकता है तो क्या पहले इसको कंटेन करने की, इसको सुधारने की कोशिश नहीं की जा सकती थी? अभी आप नीरज से बात कर रहे थे, वो कह रहे थे कि बीजेपी की टॉप लीडरशिप ये इशारा कर रही है कि वो अभी देखना चाहती है <clears throat> माफ कीजिएगा, स्थिति कांग्रेस की है, आ, लेकिन मुझे सोर्सेज बताते हैं कि कम से कम डेढ़ या दो महीने से बीजेपी लगातार काम कर रही थी, क्योंकि उन्हें पहले ही पता चल गया था कि कांग्रेस के ज़्यादातर विधायक मुख्यमंत्री से नाराज़ हैं और ऐसे में कोशिश थी पूरी कि किसी तरह से गवर्नमेंट को टॉपल की जाए। इसलिए मैंने आपसे कहा कि पहले ही जो ये इस तरह के प्रयास चल रहे थे, इस बीच जब उन्हें राज्यसभा का राज्यसभा चुनाव के वक्त ऐसा मौका मिल गया जब कांग्रेस के खुद विधायक बागी हुए हुए थे, तब उन्होंने इस सिचुएशन को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की। अब <clears throat> कांग्रेस इसको सुधार सकती है अगर वो मुख्यमंत्री का चेहरा बदलती है।
बड़ी खबर है, नौ विधायकों को फिर से हरियाणा लाया गया है। छह कांग्रेस, तीन निर्दलीय एम एल ए पंचकुला पहुंचे हैं। हेलीकॉप्टर से इन्हें पंचकुला लाया गया है बागी एम एल ए को। पूर्व मंत्री विक्रम सिंह ठाकुर और बीजेपी विधायक राकेश जमवाला जमवाल माफ करिएगा जमवाल नौ विधायकों को लेकर होटल ललित पहुंचे हैं। और हमारे वरिष्ठ सहयोगी रोहित सिंह सावल इसी खबर पर और ज्यादा जानकारी आप तक पहुंचाएंगे। रोहित
आ, बिल्कुल अखिलेश, देखिए अभी आ, आ, कुछ देर पहले करीब दस मिनट पहले पंचकुला में जो होटल ललित है वहां पर बीजेपी के जो तमाम बागी, कांग्रेस के जो बागी विधायक थे और तीन निर्दलीय, यानी कुल नौ विधायकों को लेकर पूर्व मंत्री विक्रम सिंह ठाकुर और उनके साथ में राकेश जम्वाल जो कि सुंदरनगर से विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के, आ, ये लोग इन तमाम विधायकों को लेकर पंचकुला पहुंचे हैं और चौपर से बाकायदा इनको पंचकुला तक लाया गया, शिमला से पंचकुला तक, और उसके बाद अब वो होटल में पहुंच गए। तो लेकिन अखिलेश देखिए, इस बात को इस तरह से देखने की जरूरत है कि भारतीय जनता पार्टी ने भी एक तरह से कहा जाए हथियार नहीं डाले हैं, क्योंकि अभी कुछ देर पहले मैं आपको बताऊं कि कांग्रेस के खेमे से खबर आई कि जो बागी विधायक हैं छह कांग्रेस के, कुल तो नौ है, तीन निर्दलीय है, यानी जो छह बागी विधायक हैं उनमें से एक विधायक ने मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से माफी मांग ली है, ये बात सामने आ रही थी। लेकिन अब इस बात का डिनाइल यह है कि नौ के नौ विधायक बीजेपी के नेताओं के साथ पंचकुला में, हरियाणा में होटल में पहुंच चुके हैं, यानी बीजेपी इन विधायकों को नहीं छोड़ रही है ताकि कहीं ना कहीं कहीं कांग्रेस इनको दोबारा से अपने पाले में न ले जाए।
रोहित लेकिन इस खबर का एक मतलब सीधे तौर पर यह निकाला जाएगा बिटवीन the lines अगर हम पढ़ें कि कांग्रेस का संकट ना तो अभी टला है ना टलता हुआ नजर आ रहा है।
देखिए बिल्कुल, जो राजनीतिक संकट की अगर हम बात करें जो हिमाचल में चल रहा है वो अभी पूरी तरह से नहीं टला है, इस बात से इनकार बिल्कुल नहीं किया जा सकता। अखिलेश बिल्कुल सही आप कह रहे हैं, क्योंकि देखिए दोनों तरफ ही कॉन्फिडेंस की कमी है, कांग्रेस में भी वो कॉन्फिडेंस नहीं है और भारतीय जनता पार्टी में भी वही स्थिति है। यही वजह है कि बीजेपी इन विधायकों को नहीं छोड़ रही है और दूसरी तरफ कांग्रेस की तरफ से दावे हो रहे हैं कि नहीं साहब इनमें से कई विधायक हमारे संपर्क में, हमारे साथ में हैं। तो बीजेपी ये संदेश बिल्कुल नहीं देना चाहती कि कांग्रेस के संपर्क में कोई विधायक है, इसीलिए इन विधायकों को हरियाणा लाया गया, पंचकुला लाया गया, क्योंकि हरियाणा में बीजेपी की सरकार है, ताकि किसी तरह से इन विधायकों से को वहां से कोई दूसरा यानी कांग्रेस के लोग ना ले जाए।
जी जी ठीक है रोहित, मैं दोबारा भी लौटूंगा आपके पास। दर्शकों को एक और बड़ी खबर बता दें, हिमाचल के सीएम सुखविंदर सुक्खू ने एबीपी न्यूज से कहा कि बीजेपी के अल्पमत वाले दावे गलत हैं, कांग्रेस सरकार के पास बहुमत है।
ये सुक्खू की तरफ से दावा किया गया है कि बीजेपी के अल्पमत वाले दावे गलत हैं।
सीएम साहब, बीजेपी बीजेपी कह रही बीजेपी कह रही है, जयराम ठाकुर बोल रहे हैं कि अल्पमत में आ गई है आपकी सरकार।
मुझे ये बताइए कि अल्पमत में कैसे है? चालीस विधायक थे, छह ने राज्यसभा के लिए क्रॉस वोटिंग की, चौंतीस रह गए। आज हमारा बजट का था, बजट पास होना था, उनके पच्चीस विधायक थे और जो नौ विधायक थे जिसमें छह कांग्रेस के बागी विधायक थे, तीन आज़ाद विधायक थे, उनको किसी प्रकार से निष्कासित नहीं किया गया था, उनको सदन में रखा गया था कि वो सदन में आके बैठेंगे, वो क्यों नहीं आए? और अगर वो पच्चीस के पच्चीस भी होते तो भी कौन से जीतते? और पिछले एक कल में अगर वो बराबरी पर आकर हम एक चुनाव हारे हैं, कहीं ना कहीं हमारी गलती रही है और कुछ लोग हमारे आ, किसी पर ना किसी प्रलोभन में आए हैं, अब उनको पश्चाताप हो रहा है।
जो जो छह लोग क्रॉस वोट किए हैं उनसे किसी लेवल पे बातचीत हो रही है? क्योंकि एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत भी कार्रवाई शुरू हुई है, स्पीकर ने शो कॉज नोटिस भी दिया है।
देखिए, हमारी कोई उनसे बातचीत नहीं हुई। उनमें से एक विधायक का फ़ोन आया था जो बड़े दुखी मन से कह रहा था कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है, तो अगर वो गलती ना करता तो कल हमारा राज्यसभा का सदस्य बन जाते।